हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. शायद क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग बहुत सारे चैनल्स देखते होंगे और आप जब वीडियो देखते हैं तो मेरे काफ़ी सारे वीडियो ऐसे होते हैं जो नेगेटिव टोन में रहते हैं। मीन्स मैं बोलता हूँ ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। कुछ लोगों को सही लगता है और कुछ लोगों को बुरा भी लगता है। और कई बार मेरे सामने भी कई लोग ऐसे मिलने आ जाते हैं, मुझे कहते हैं सर मैं ऐसा सोच रहा था, मैं ऐसा सोच रहा था, और मैं क्लियरली मना कर देता हूँ ये नहीं हो सकता। कई बार लोगों को इस बात से दुख पहुंचता है कि यार हम इतनी उम्मीद से बात कर रहे हैं सर से, इतनी उम्मीद से मिले और सर कह रहे हो नहीं सकता है। देखो मेन चीज़ क्या है कि हम जो स्टेप ले रहे हैं वो रिजल्ट ओरिएंटेड है कि नहीं है। अब फॉर एग्जाम्पल अभी मेरे क्लाइंट हैं, काफ़ी अच्छे क्लाइंट हैं, उनके आर्ग्यूमेंट भी मैंने बनाए थे, तो उन्होंने एक मैसेज किया कि सर मैं एक लीगल नोटिस भेजना चाहता हूँ अपने पत्नी के परिवार वालों को कुछ दिन पहले। तो मैंने उसका कोई रिप्लाई नहीं दिया क्योंकि उनकी बात मुझे समझ में भी नहीं आई। तो फिर जब फ़ोन पे बात हुई तो उन्होंने समझाया कि जो मेरे पत्नी के घर वाले हैं वो उसको भड़काते हैं एंड that's why मैं उनको लीगल नोटिस भेजना चाहता हूँ। अब आप बताओ इसका मतलब क्या है, क्योंकि बहुत सारे केसेस ऑलरेडी चल रहे हैं। एक लीगल नोटिस भेजना, भड़काते हैं, मतलब कोई है लॉजिक, कोई कोई लॉजिक नहीं है। उल्टा क्या होगा, जब उसका रिप्लाई आएगा वो एलिगेशंस लिख करके अपने आपको रिप्लाई दे देगी, आपको रिलीफ क्या मिला? नथिंग, कुछ नहीं। तो यही चीज है, मतलब कई बार ऐसा हो जाता है ना कि हमारे सामने कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हमें लगता है कि यार अगर ये बंदा इस पे जाएगा तो इसको कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, तो हमने उनको मना कर दिया, सर आपको लीगल नोटिस नहीं भेजना चाहिए, इसका कोई फायदा आपको नहीं मिलेगा। कुछ करना चाहते हो तो फिर कुछ ऐसा करो जो रिजल्ट ओरिएंटेड हो, अदरवाइज तो ना करो, ज्यादा अच्छा है। ऐसे सेम एक और क्लाइंट है, उन्होंने बोला सर मेरे को क्वेश्चन फाइल करनी है, सारे मेरे को पेपर्स भेज दिए और बोला आप सर मेरे को बढ़िया सी क्वेश्चन बना के दो ना, ठीक है। अब हुआ क्या कि क्वेश्चन से पहले जब हमने उनके सारे पेपर्स के प्रिंट आउट निकाले तो हमने देखा 2021 में हाईकोर्ट से उनका एक ऑर्डर हुआ है, एक रिजेक्शन हुआ है। और जब हमने वो देखा तो हमें लगा कि यार ये 21 में जो रिजेक्शन हुआ है, इन्हें चैलेंज तो इन्होंने कहीं किया नहीं और आज 2024 चल रहा है, तो क्वेश्चन फाइल करेंगे तो सेकंड पिटीशन आपकी मानी जाएगी। ऑलरेडी हाई कोर्ट से खारिज हुआ था तो आपको सुप्रीम कोर्ट जाना था। अब due to lack of legal knowledge उन्होंने जो है हमें बोला कि सर आप हमें बताओ क्वेश्चन बना करके दो हाई कोर्ट के लिए, जबकि ऑलरेडी उनकी क्वेश्चन 2021 में हाई कोर्ट से खारिज हो चुकी थी। तो मैंने उनको बोला कि सर आपकी क्वेश्चन बनेगी नहीं, आपकी क्वेश्चन बनेगी नहीं, अगर आप डालोगे भी तो खारिज हो जाएगी। ऐसे में कई बार बंदे को लगता है यार मेरे मन में तो बड़ी उम्मीद थी, लेकिन बात सारी ये है ना कि आपकी उम्मीद होने से होता क्या है, सच सही क्या है, हो सकता है आपका काम या नहीं हो सकता। कई बार सुप्रीम कोर्ट के ऐसे ऐसे मामले हमारे पास आ जाते हैं, सर आप फीस बता दो बस अपनी क्या लेंगे, और सुप्रीम कोर्ट में ऐसा काम होना है। अब हमने देखा वो चीज सुप्रीम कोर्ट में मेंटेनेबल ही नहीं है। ऐसे भी मेरे क्लाइंट थे बेचारों ने बहुत बार अपनी पिटीशन भेजी, हर बार मैंने जवाब यही दिया, मैंने कहा यही होगा ही नहीं, आप क्यों जाना चाह रहे हो, क्यों अपने लाखों रुपए वेस्ट करना चाह रहे हो, जो चीज होगी नहीं खत्म करो उसको। तो हमें ना एडमिट करना भी सीखना चाहिए कहीं ना कहीं। और हमेशा देखो जो दवाई असर करती है ना वो अच्छी होती है, भले फिर वो कड़वी हो। इस बात को हमेशा ध्यान रखना। मीठी मीठी दवाई खाएं आप और असर ना करे तो उस दवाई को खाने का कोई फायदा नहीं है। तो इसलिए हमको थोड़ा सा कड़वा सुनने की आदत भी डालनी चाहिए, क्योंकि ये चीज ही ऐसी है कि इसमें जब तक हम कड़वा बोलेंगे नहीं तब तक सामने वाला सही समझेगा नहीं। और अगर हम सामने वाले की बात सुन के स्टेप ले लेंगे तो फिर हमारे लॉयर या एडवोकेट होने का फायदा क्या हुआ? अगर हमने अपनी बात बताई नहीं, अपना एक्सपीरियंस बताया नहीं कि भाई जो चीज आप कह रहे हैं सही है या गलत है। तो that's why जो कंसल्टेशन होती है, that's why advice का मतलब हमेशा ये नहीं होता कि जो आप कह रहे हो वही आपको मिल जाएगा। कई बार एडवाइस ये भी होती है कि आप कुछ नहीं कर सकते और इस समय पे आपको चुप बैठना चाहिए, और इसी में आपका सबसे ज्यादा फायदा होता है। तो ऐसी भी एडवाइस कई बार हो सकती है। तो एडवाइस के कई रूप हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आपको बोला जाए कि आप ऐसा काम करो तभी वो एडवाइस मानी जाएगी, ठीक है। तो जितना इंपॉर्टेंट सही स्टेप लेना होता है उससे कई ज्यादा इंपॉर्टेंट गलत स्टेप ना लेना होता है। तो इन सारी चीजों को बारीकी से समझने की जरूरत होती है। और माइंड को अपने खुला रखो, ओपन रखो, ब्रॉड माइंडेड रहो, अपने बिल्कुल ऐसे नहीं बन के चलना है, ब्रॉड माइंडेड। अभी मैं कल किसी से बात कर रहा था, उनका जो केस है ना वो हमारी सिटी में चल रहे हैं, मतलब हुए नहीं अभी केस, होने वाले हैं, लड़की हमारी सिटी की है और वो बाहर से हैं। तो जब मैंने उन्हें बताया कि भाई ऐसा है, दो दो तीन तीन केस चलते हैं, उन्हें भी पता है, हालांकि वीडियोज वगैरह वो देखते रहते हैं, तो उन्होंने कहा सर एक केस का कितना खर्चा आ जाता है? तो मैंने अपनी सिटी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो चार्ज करते हैं एडवोकेट्स, वो मैंने उनको बताया, मैंने कहा लगभग यहाँ पे इतना चार्जेज है। तो उनका सीधा जवाब पता क्या है, अरे सर मैं क्या करूंगा, मैं मर जाता हूं, मैं ये कर लेता हूं, मैं वो कर लेता हूं। ये तो कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ। अब कैसे करोगे? ये कोई सॉल्यूशन हुआ? ये कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ। आप हार गए लड़ने से पहले, अभी तो कोई केस आया ही नहीं है। केवल इसलिए कि मेरी सैलरी कम है, चालीस पैंतालीस हजार रुपये मुझे मिलते हैं, मैं तीन तीन चार चार केस कैसे झेलूंगा इतना दूर आकर के। सब कुछ झेलना पड़ता है भाई, सब कुछ झेलना पड़ता है। अभी देखो आज ही का मामला बताता हूं, बिल्कुल फ्रेश। अभी यहाँ आप वीडियो बनाने बैठा हूं ना, इससे जस्ट पहले मेरे पास कुछ क्लाइंट आए, मेरे जानने वाले थे एक्चुअली। हमारा जो ऑफिस था उसके बगल में उनकी शॉप हुआ करती थी। वो किसी को लेकर के आए, जो व्यक्ति मेरे पास आया उसके बेचारे की हालत बहुत खराब थी, सर पे गमछा बंधा हुआ था और कपड़े बहुत गंदे थे, लेबर क्लास कोई लग रहा था। तो मैं बैठा, मैंने कहा हाँ जी। बोला इनका मामला है। मैंने इनका मामला है? बोला हाँ, ये सब्जी की वो लगाते हैं, ठिया लगाते हैं सब्जी का, एक सब्जी बेचते हैं। इनकी बहू ने कल जो है फांसी लगा ली, और फांसी लगाई तो जैसे पता चला आए, दरवाजा तोड़ा, उसको नीचे उतारा, बेटा बहुत परेशान हुआ, बेटा फटाफट लेकर के हॉस्पिटल भागा, तब उसकी सांसें चल रही थी। हॉस्पिटल में डेढ़ घंटे के बाद उसकी डेथ हो गई।
और जब डेथ हो गई तो सीधे लोग बेचारे पढ़े लिखे नहीं हैं, मजदूर आदमी, तो उन्होंने लड़की के पिता को फोन करके सारी बात एज it is बताई कि भाई ऐसे ऐसे था, घर पे कोई नहीं था और उसने जो है फांसी लगा ली, फिर हम लोग आए हॉस्पिटल में लेके आए हैं और यहाँ उसकी डेथ हो गई। पिता आए, पिता ने आकर के F I R दर्ज करवा दी पूरे परिवार पर, लड़के पर, माता पिता पर, बड़े लड़के पर, उसकी बहू पर और जो बहन है उस पर, सब पे F I R करवा दी। अब मामला हो सकता है, अभी F I R हमारे हाथ में नहीं है, तीन सौ दो भी हो सकता है, मतलब हत्या का मामला भी दर्ज हो सकता है, दहेज हत्या का भी हो सकता है। अब क्या लगाया पुलिस ने हमें पता नहीं, लेकिन आपको पता ही है कि मामला कितना बड़ा हो गया। अब वो आदमी परेशान इसलिए है क्योंकि घर पे तीन छोटे छोटे बच्चे हैं, एक नौ माह की बच्ची है जिसकी डेथ हुई और दो बच्चे छोटे छोटे और हैं। अगर सबको जेल हो गई, जैसा कि पुलिस कह रही है कि तुमको उठा लेंगे, तो उन बच्चों का क्या होगा, कौन देखेगा घर पे? और सब्जी का ठिया लगाते हैं तो आप समझ सकते हैं फाइनेंशियल कंडीशन क्या होगी, दस हजार रुपये भी हाथ में नहीं। अब ऐसी स्थिति में भी डील करना पड़ता है। ये पूरी स्टोरी मैंने आपको इसलिए समझाई कि हार नहीं माननी। वो व्यक्ति मेरे सामने बैठ के फुट फुट के रोने लगा कि इन बच्चों के लिए पूरी जिंदगी मैंने मेहनत करी और आज इन्हीं बच्चों की वजह से मैं इस मुहाने में खड़ा हूँ। कि मैंने उन्हें कहा कि भाई टाइम लगेगा, देखो ऑर्डर होने में, तब तक आपको पुलिस से भी बच के रहना पड़ेगा, तो ध्यान रखो। सारी बातें सुन करके और हाई कोर्ट जाना पड़ेगा ये सुन के, वहाँ कितने खर्चे होते हैं उसको अंदाजा हल्का सा उसके साथ वाले ने दिया, तो सारी चीजें सुन करके ना आदमी एकदम, लेकिन फिर भी लड़ना पड़ेगा ना, मरवा देगा कि अपने पूरे परिवार को जेल भिजवा देगा। समझे बात को, कहने का मतलब हमें फिर भी ईश्वर ने अच्छी स्थिति में रखा है। अगर हमारे पास चालीस हजार रुपये आ रहे हैं, तीस हजार रुपये आ रहे हैं, कई सारे लोग हैं बेचारे जो हमसे बहुत नीचे हैं, लेकिन उनके साथ भी कोई दिक्कत तकलीफ आती है तो उनको भी लड़ना पड़ता है। तो फिर हम तो बहुत अच्छी स्टेट में हैं, हम क्यों अपना माइंड लूज करते हैं, क्यों इतनी जल्दी हार मान जाते हैं, क्यों इतनी जल्दी हथियार डाल देते हैं? अगर कोई चीज ऐसी आ रही है भैया, ये सब किस्मत की बात होती है, लकीरों का खेल है, जो दुख आने वो आने, किसी को बीमारी आती है, किसी के साथ ही आ जाता है, जो भी आता है उसको हैंडल करना पड़ता है। यही लाइफ है। लाइफ में कभी ऐसा नहीं होगा कि हमेशा खुशी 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 रहेगी, दुख होंगे। कई बार आपने देखा होगा कि सब कुछ अच्छा चल रहा होता है और कोई अपना छोड़ के चला जाता है बेसमय। क्या करता है आदमी, कुछ कर लेता है, उखाड़ लेता है कुछ नहीं ना, सब बियर करना पड़ता है ना, सब झेलना पड़ता है ना। तो वही बात है। मेरे फादर दो हज़ार इक्कीस में उनकी डेथ हो गई। पता है कैसे डेथ हुई? खांसी हुई थी उनको बस, और खांसी के बाद डेथ हो गई। और हम लोग कितने अटैच थे उनसे, मतलब मैं आपको बता नहीं सकता हमारे लिए क्या था वो, लेकिन क्या कर सकते थे, कुछ भी नहीं कर पाए हम, हमारे सामने सामने सब कुछ हो गया। तो ऐसे ही मैं आपको कहना चाहता हूं कि जीवन में हर तरह के दुख और तकलीफ से होकर के आपको गुजरना पड़ता है। कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं जिसकी लाइफ में दुख नहीं आएगा, सुख भी आएगा, दुख भी आएगा, and you have to face. आपको सब चीजों का सामना करना पड़ेगा। और अगर आप ये कहते हैं ना मैं तो सामना नहीं करता, मैं तो भाग जाऊंगा या मैं जो है अपनी जान दे दूंगा, नहीं है, ये सॉल्यूशन नहीं है, ये तो कायरता हो गई। जो भी है अच्छा बुरा, आपको लड़ना है, यही जीवन है और इसीलिए जीवन मिलता है कि जो भी सुख दुख आए उससे हम सीखें और सीख करके आगे बढ़ें। कोई भी ऐसा नहीं है जिसके साथ तकलीफ नहीं होगी, बस यही होता है हमें एक दूसरे की तकलीफ पता नहीं होती, हमें लगता है हमारी तकलीफ सबसे बड़ी है। बताने मैं बैठ जाऊं मेरे घर पे क्या क्या तकलीफ है, आप अभी बोलेंगे अरे यार देखने में तो सर आप इतने सही लगते हो और इतना कुछ आप बता रहे हो। हर व्यक्ति के साथ कुछ ना कुछ तकलीफ है, किसी के साथ मेडिकल इशू, किसी के साथ फाइनेंशियल इशू, इशू, किसी के साथ कोर्ट कचहरी, किसी के साथ जमीन के इशू, किसी के साथ फ्रॉड का इशू, बहुत कुछ। ये दुनिया ही दुख की नगरी है। नानक साहब ने क्या कहा था, गुरु नानक देव जी ने, नानक दुखिया सब संसार। मूवी भी बनी थी ना इस नाम से, आपको पता होगा। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं जो दुखी ना हो। इसलिए अपने आप को भी आप सबकी तरह मानो और सबकी तरह मानते हुए अपने अंदर एक हौसला रखो और उस हौसले को ना जाने दो, चाहे केस कितना ही बड़ा हो। अब ये सब्जी वाले भैया की बात बताई, इस केस से बड़ा कोई केस हो सकता है क्या, मर्डर केस? एंड जो उनकी स्थिति है फाइनेंशियल, उससे बुरी क्या कोई फाइनेंशियल स्थिति हो सकती है? मैं आपको बता रहा हूं कैसे कपड़े थे ना उनको, मुझे देख के लगा, प्राइमा फेसी ये लगा कि कोई शायद काम करने वाला है, लेकिन अब बढ़िया वकील करना पड़ेगा। 302 का मामला है। अब ऐसा भी नहीं कर सकते कि लॉयर आप इनएक्सपीरियंस ले लो, बड़ा लॉयर करना पड़ेगा, अच्छा लॉयर करना पड़ेगा, एक्सपीरियंस लॉयर करना पड़ेगा, सारा मतलब आपको अप टू द मार्क करना पड़ेगा ना अगर बचाना है खुद को तो। भाई मर्डर केस में तो आप ठीक है, मैट्रिमोनियल में फिर भी आप कॉम्प्रोमाइज कर लेते हो, कई बार होता है कि भाई हम इतनी फी अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप किसी को थोड़ा कम फी में कर लेते हो। मर्डर केस में तो आप ये भी नहीं कर सकते सर। मर्डर केस में तो आप ये देखोगे सबसे बेस्ट कौन है, क्योंकि आपकी जान दाव पे लगी है और आप ही की नहीं आपके पूरे परिवार की। आप कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा ना कोई भी आदमी, नहीं करेगा। तो दोस्तों यही सारी चीजें होती हैं। मेरा कहने का मतलब है तकलीफ जो आप महसूस कर रहे हैं, आपसे कई ज्यादा तकलीफ में कई और सारे लोग भी हैं, तो उनके बारे में सोचते हुए अपने आप को धैर्य दीजिए और जो भी परिस्थिति आपके सामने आ रही है उसका डटकर सामना कीजिए। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.